इंसानों की लडाई में भगवान को तीन दिन तक भूका रहना पड़ा आज जब एक पक्ष भगवान के दर्बार में भोग लगाने पहुंचा तो दूसरा पक्ष भोग लगाने के लिए विरोध करने लगा दोनों पक्षों में काफी देर तर विवाद चलता रहा जिसके बाद जब मामला मेडिया के संग्यान में आया तो मंदर कमेठी ने जांच की बात कही है दरसल मामला ग्वालियर की प्राचीन सनातन धर्म मंदर का है जहां मंदर कमेठी और पुरानी मंदर कमेठी के बीच विवाद चल रहा था जिसके चलते तीन दिन से चक्रधर बंसी बारे श्री कृष्ण को भूग नहीं लगी जिसके बार पुरानी कमेठी आज तक भगवान चक्रधर को जब आज भूग लगाने पहुँची तो नई कमेठी ने हंगामा कर दिया और पुरानी कमेठी को भूग लगाने से मना कर दिया रसोयय महिला का भी यही कहना है कि उसे दो दिन पहले वहां से मंडल मंत्री ने भगवान का भ wzglग बनाने के लिए मना कर दिया था वहीं जब मामला मिडिया के संग्यान में आया तो मंदिर कमेटी ने आननफानन में मीटिंग कर आज से भोग लागाने की बात कही है सांथी पूरे मामले की जांच की बात कही गई है सब्सक्राइब कर रहे हैं हमसे जा रहे हैं आज अखबार अपड़ा तक से हम लोग बिचली थे बगवान को भूग लगा नहीं लगा है और के कमेटी वालों नहीं सुविकार करा है कि हमारी आपस में कमी रही है भूग नहीं लगा मैं पिछले 15 सालों से ठाकोट जी की सेवा में हूं रगवान की प्रशादी बनाती हूं मेरा किसी से कोई लड़ाई जगड़ा कोई टैंसर नहीं है आपको परसादी नहीं बनाना चाहिए तो मैंन सो बोला कि आपको हमें इंफरम करना चाहिए था कि आज नहीं मानेंगे या कल मानेंगे हमारे यह हमारे का भूंग नहीं कोड़े यू आप टाला बंद कर यूँ आप जाय जना करों दो कि अब ऐसी शीज की जान खाना चैला है क्या चोई नहीं हमारे कसी से कोई इना तेना नहीं कि बीफाब, आप और यो जा कॉल bigger खिए झान तो एक आप हमें एख में बैषाझा और फिर कुछ पिर कि अआ ऐग इंचा डिया झालन हमें चाओ जी मंट्री और चले गई थे तो कावम जय था जो είज तो बोलें एंधा ठीक नहीं हूना चाहिप आप से किसमे मना किया था चौबेजी बोल रहे हैं ते पंडीची को बला लो फूश मूल से पंडीची खुद बोलेंगे